नमस्कार साथियों यह न्यूस पेपर से संबंदे डिक्टेशन है जो पांस सेकंड बात स्टार्ट होगी स्टार्ट अमेरिका में लोकतंत्र की लंबी परंपरा के अक्सर किये जाने वाले दावों के बीच आज भी अगर किसी व्यक्ति को सिर्फ इसलिए यातना से गुजरना पड़ता है या उसकी हत्या भी कर दी जाती है कि वह एश्वेत है तो यह वहां के मानवदिकारों और समानता आधारित समाज के दावों पर एक गंभीर सवालिया निसान है विराम गोर तलब है कि 25 मई को अमेरिका के मिने पोलिस में एक स्वेत पुलिस कर्मी डेरेक साविन ने एक एश्वेत व्यक्ति जार्ज फ्लोयर को जमीन पर गिरा कर उसकी गरदन को तब तक अपने घुटने से दबाए रखा जब तक कि उनकी सांस नहीं तूट गई विराम इस बीच जार्ज फ्लोयर यह कहते रहे कि मैं सांस नहीं ले पा रहा और आसपास खड़े आमनागरिक पुलिस वालों से उसे छोड़ देने का आग रहे करते रहे विराम लेकिन पुलिस कर्मियों ने किसी की बात को सुनना ज़रूरी नहीं समझा विराम अब इस नसलिये गटना के खिलाप समूचे अमेरिका में आकरोस फैल गया है कई जगेहों पर हीनसक गटनाएं हुई विराम विरोध में व्यापक आंदोलन हो रहा है और उसका मुख्य नारा जाज फ्लोयड के वे आकरी सब्द बन गए हैं मैं सांस नहीं ले पा रहा पैरा विरमना यह है कि इस गटना के त्रासद और सर्मनाक संधर्बों को समझ कर राष्टपती डोनाल्ड ट्रम्प को न्यायपून रुख अख्तियार करना चाहिए था लेकिन उन्होंने उल्टे बढ़काने वाले बयान देकर हालात और बिगारने में ही अपनी बहाद्दुरी समझी एक राष्ट के सर्वे सर्वा होने का दावा करने वाले व्यक्ति के नाते ट्रम्प के इस रवये को बेहर अफसोसनाक कहा जा सकता है विराम अमेरिका में नसलिय हींसा की यह कोई अकेली घटना नहीं है विराम हर कुछ समय के अंतराल पर वहां किसी एस्वेत की नाहक ही हत्या कर देने या फिर भेदबाव की खबरे आती रहती हैं विराम सवाल है की 21 सदी का सफर तै करते अमेरिकी समाज और सत्ता ने कैसी जमीनी तस्वीर बनाई है की वहां आज भी नसल के आधार पर किसी व्यक्ति या समुदाय के खिलाप ऐसे आपरादिक बरताओ की गटनाएं सामने आती रहती हैं विराम क्या इस गटना के पीछे अमेरिका में स्वेत स्रेश्टा के एमानविये सिद्दान्त में विश्वास करने वाले कुछ नव नाजी समुहों के अभियान से उपजी कुंठा एक मुख्य कारण नहीं है पैरा दरसल एक सब्भै और सबसे बड़ा लोगतांत्रिक देश होने के दावे के बीच अमेरिका में नसलिये स्रेश्टा के मनुस्य विरोधी सिद्दान्त में विश्वास रखने वाले कुछ नव नाजी समुहों ने अपना कुछ सित प्रचार अभियान जारी रखा हुआ है विराम लेकिन यह भी सच है की अमेरिका में ऐसे नव नाजी समुहों के बरकस स्वेत समुदाय का बड़ा हिस्सा स्वेत स्रेश्टा में विश्वास रखने वालों के खिलाफ है विराम यही वजह है की जार्ज फ्लोयर्ड की नसलवादी हत्या के खिलाफ जब समुचे अमेरिका और यूरोप से लेकर सैंट पिटर्स बर्ग तक में आक्रोस बढ़का हुआ है तब उसमें ऐस्वेतों के दुख और गुसे में भारी तादाद में स्वेत समुदाय के लोग सामिल हैं विराम यह याद रखने की जरूरत है की अमेरिका में 1860 के दसक में ऐस्वेतों को गुलाम बनाएं रखने के खिलाफ एक व्यापक ग्रहयुद हुआ था विराम लंबी लड़ाई के बाद अमेरिका में दास प्रथा की समापती हुई विराम लेकिन आज भी अगर अमेरिका में स्वेत स्रेश्टता की कुंठा में जीते कुछ लोग उसी दोर की वापसी चाहते हैं वहां के सब्भे और सम्वेदन सील समाज की यह जिम्मेदारी बनती है की वैसे तत्वों को जड़ से उखाड फैंकने के लिए आंदोलन चलाएं विराम अतीत में ऐस्वेतों के खिलाप जितनी तरह की नाइनसाफी और बरबरताएं हुई हैं उसकी भरपाई आज उनके लिए बराबरी और इनसाफ पर आधारित विवस्ता ही हो सकती है विराम यह है एस्वेत समुदाए का अधिकार है विराम दन्यवाद साथियों